Welcome to the new era of video creation with WebPeAao. आज हम जानेंगे कि एक ही AI ऐप से बहुत सारे काम कैसे किए जा सकते हैं। तो चलिए जानते हैं वन टू थ्री ऐप्स के बारे में।
The drama. But coming, I'ma send you to your mama. Mr. Whip, quick, whip, get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try.
ये ऐप है one two three apps. One two three apps के नाम से ये AI बेस्ड एक ऐप है, जिसको अगर आप यूज़ करना चाहते हैं तो one two three apps dot com पर चले जाएंगे। इस पर आने के बाद आपको कुछ इस तरीके की स्क्रीन दिखाई देगी। इस स्क्रीन में आपको बहुत सारे फीचर देखेंगे। उससे पहले हम आपको बता देते हैं कि लॉगिन का साइन आपको दिख जाएगा आपके राइट हैंड पर, और आप इसको गूगल से भी ऐड कर सकते हैं। जब आप गूगल या फेसबुक से इसको लॉगिन करेंगे तो लॉगिन करने के बाद ये आपको एक नई विंडो खोल देगा कि अगर आप इसका पेड वर्जन लेना चाहते हैं। लेकिन फ़िलहाल हम पेड वर्जन ना लेकर इसके फ्री वर्जन पर ही काम करेंगे और आपको बताएंगे कि कितनी यूज़फुल है ये आपके लिए। उसके लिए नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा कंटिन्यू विद फ्री वर्जन। यहाँ पर क्लिक करने के बाद वीडियो टूल्स आपको दिखाई देंगे। इन्होंने कैटेगराइज किया हुआ है अपनी वेबसाइट को, जिसमें वीडियो से रिलेटेड कोई भी काम अगर आप करना चाहते हैं तो यहाँ कर सकते हैं। VIDEO EDITOR में जाने के बाद आपको ये स्क्रीन इस तरह से दिखाई देगी और आपको इंस्टॉल का भी ऑप्शन आएगा, आप इसको एक्सटेंशन में जोड़ सकते हैं। ऐड फाइल पर क्लिक अगर आप करते हैं तो आपको ये आपके सिस्टम के हार्ड डिस्क में ले जाएगा कि जहां से आपको फाइल को पिक करना है। जैसे हमने यहाँ पर ये वीडियो यहाँ से पिक कर ली है और इसमें हमें ऑप्शन मिलेगा जैसे टेक्स्ट, अगर हम कुछ इसमें टेक्स्ट लिखना चाहते हैं वो फॉन्ट हम चेंज कर सकते हैं, सेंट्रलाइज कर सकते हैं, बोल्ड कर सकते हैं, इटालियन लुक दे सकते हैं, ये कुछ भी दे सकते हैं। फिलहाल हम जैसे WebPeAao इसको नाम देते हैं तो WebPeAao नाम देने के बाद अगर हम इसका बैकग्राउंड चेंज करते हैं तो कलर यहाँ से हम इसको चेंज कर सकते हैं। फिलहाल हम स्काई ब्लू कलर लेते हैं और उसके बाद देखते हैं तो येलो ज़्यादा बेटर है, इसको हम अपने अकॉर्डिंगली चेंज कर सकते हैं। बाकी भी डिफरेंट ऑप्शन आपको मिलते हैं। उसके बाद यहाँ सेव का एक ऑप्शन दिख जाता है आपको। सेव के ऑप्शन आने के बाद आप इसको सेव कर सकते हैं। फिलहाल हम बैक चलते हैं। ये आपका VIDEO EDITOR था। इसी तरीके से SCREEN RECRODER भी है। स्क्रीन रिकॉर्डिंग पे क्लिक करने के बाद आप अपनी एंटायर वीडियो या फिर अपनी एंटायर स्क्रीन को रिकॉर्ड कर सकते हैं। स्क्रीन को रिकॉर्ड करने के ऑप्शन आपको बाकी वेबसाइट में इतनी आसानी से नहीं मिलते, लेकिन ये AI बेस्ड टूल आपको दे रहा है। इसमें आप कैमरे को भी ऑन कर सकते हैं, अगर आप चाहते हैं माइक्रोफोन आप ऑन कर सकते हैं।
अब और इसके अलग अलग वेरिएबल हम देख सकते हैं, MERge VIDEO कर सकते हैं, add video to audio to video भी है ऑप्शन। इसके अलावा TRIM VIDEO है, ट्रिम कर सकते हैं वीडियो को, ऐड इमेज कर सकते हैं, टेक्स्ट टू वीडियो भी हम कर सकते हैं इसमें। यानी कि बहुत सारे टूल आपको एक ही प्लेटफॉर्म पर मिल गए हैं। REMOVE LOGO FROM VEDIO, अगर आप अपनी वीडियो से कोई लोगो को हटाना चाहते हैं तो इजीली आप कर सकते हैं। क्रॉप वीडियो, ROTATE VIODEO, ये कॉमन ऑप्शन है जो आपको मिल जाते हैं। लेकिन इसके अलावा जो एक्स्ट्रा आपको फीचर दिख रहे हैं आप यहाँ पर देख सकते हैं, LOOP VIDEO का है, वॉल्यूम चेंज कर सकते हैं आप, CHANGE VIDEO की स्पीड चेंज कर सकते हैं। ये सारा कुछ आपको वीडियो टूल्स में दिखाई देगा। अब आ जाते हैं इसके ऑडियो की तरफ। ऑडियो टूल्स में हम आपको दिखा रहे हैं कि ये TRIM AUDIO कर सकते हैं, वॉल्यूम चेंज कर सकते हैं, स्पीड भी चेंज कर सकते हैं ऑडियो की, पिच चेंज कर सकते हैं यानी कि पतली या मोटी आवाज़ कर सकते हैं, इक्वलाइजर का ये हम यूज़ कर सकते हैं यहाँ पर। REVERSE AUDIO भी की जा सकती है कि बैक से आगे की तरफ चले। VOICE RECORDER मिल जाता है आपको और ऑडियो यानी कि दो ऑडियो ज्वाइन करनी है तो ऑडियो जॉइनर। अब पीडीएफ में आते हैं, जो पीडीएफ का यूज़ करने के लिए आपको बार बार गूगल पे जाना पड़ता है। आप यहाँ से स्प्लिट कर सकते हैं, पीडीएफ को मर्ज कर सकते हैं, कंप्रेस कर सकते हैं फाइल को, अनलॉक कर सकते हैं किसी भी फाइल को। जिप फाइल होती हैं उसको भी आप खोल सकते हैं। यहाँ से अनलॉक करने के लिए आपको फाइल का ऑप्शन मिल जाएगा जहाँ से जिस फाइल को आपको अनलॉक करना है। फिलहाल हम बैक चलते हैं होम पेज पर और रोटेट कर सकते हैं, ऐड पेज नंबर कर सकते हैं, कितने भी पेज ऐड कर सकते हैं। पीडीएफ से एक्सेल में आपको चेंज करना है, पीडीएफ से जेपीजी में करना है या पीएनजी में करना है या एचटीएमएल में करना है, पीडीएफ में करना है या जेपीजी से पीडीएफ में करना है, ये सारे ऑप्शन आपको बहुत इजीली इस प्लेटफॉर्म पर मिल जाएंगे। इसके अलावा कन्वर्टर है, ऑडियो कन्वर्टर, अगर आप ऑडियो कन्वर्ट करना चाहते हैं, वीडियो कन्वर्टर है, इमेज कन्वर्टर है, DOCUMENT CONVERTER है, फॉन्ट कन्वर्टर है, आर्किव कर सकते हैं, ई बुक कन्वर्टर है। और अब इसमें लास्ट में ऑप्शन है आपका आर्किव का, आर्किव एक्सट्रैक्टर। यहाँ पे अगर हम क्लिक करते हैं तो आपको ये देखिए नीचे आर एक्सटेंशन फॉर गूगल, यानी कि आप इसको इंस्टॉल करके अपने गूगल पे भी ऐड कर सकते हैं। ये एक्सटेंशन आपके होम पेज पर आ जाएगा, गूगल पर एक्सटेंशन जुड़ जाएगा, जिसको आप इजीली वहीं से क्लिक करके खोल सकते हैं और इजीली कोई भी वर्क कर सकते हैं। तो इतने सारे फीचर आपको एक प्लेटफॉर्म पे, जैसे हम कह सकते हैं कि गागर में सागर, छोटी सी जगह में सब कुछ समा गया है वो।
ये आपको ऑप्शन दिखाई दे रहा है इसमें one two three apps dot com पर। तो इनके फीचर्स के डिटेल के बारे में हम आपको वीडियो और बनाएंगे और भेजेंगे ताकि आप अपने ज्ञान में और बढ़ोतरी कर सकें। फिलहाल हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं ऐसी और एजुकेटेड वीडियो के लिए जो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होंगी। तभी तक के लिए फ़िलहाल विदा लेते हैं। धन्यवाद।